पुराना फोन बेचने से पहले कर लें ये काम, मुंहमांगी रकम देकर जाएगा ग्राहक। ओल्ड फोन सेलिंग। फोन बेचने के लिए आपको ये ट्रिक्स जरूर आजमा कर देखने चाहिए। इनसे आप अपने पुराने फोन के लिए अच्छी रकम हासिल कर सकते हैं। ओल्ड स्मार्टफोन प्राइस। कई बार जब आप अपना पुराना फोन बेचने जाते हैं तो ग्राहक इसके लिए बेहद ही कम रकम आपको ऑफर करता है। ऐसे में आपको इस कम रकम पर फोन बेचना पड़ जाता है। हालांकि आप चाहे तो फोन के लिए मुंह मांगी रकम हासिल कर सकते हैं। दरअसल कुछ ऐसी चीजें हैं जिन पर ध्यान देकर आप अच्छी रकम पर अपना पुराना फोन भेज सकते हैं और इसके लिए आपको ज्यादा मशक्कत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कैमरा क्लीनिंग। पुराने स्मार्टफोन के कैमरा से पिक्चर क्लिक करने के दौरान आपको पहले जैसी क्वालिटी नहीं मिलती है और कई बार इसका कारण ये होता है कि कैमरा ठीक तरह से क्लीन नहीं होता है और अंदर से ही इसका लेंस गंदा हो जाता है। ऐसे में आप जब भी पिक्चर ठीक करने की कोशिश करते हैं, आपको परेशानी का सामना करना पड़ता है। आपके साथ ऐसा ना हो, इस बात का ध्यान रखते हुए आपको हमेशा अपना पुराना स्मार्टफोन बेचने से पहले इस कर लेना स्क्रीन करवा देना चाहिए, जिससे अच्छी फोटोज क्लिक होती है। बैटरी बूस्टिंग। अगर आप लंबे समय से अपने स्मार्टफोन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और अब उसे बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले इसकी बैटरी को बूस्ट करवा लें। इससे जिस Customer को आप स्मार्टफोन बेचेंगे उसे बैटरी के साथ कोई भी दिक्कत नहीं पेश आएगी और आपको इसके लिए अच्छे खासे दाम भी मिलेंगे। कैबिनेट चेंज करवाना है जरूरी। अगर आप अपना पुराना स्मार्टफोन बेचने जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसकी बॉडी पर कई तरह के स्क्रैच होंगे जो देखने में अच्छे नहीं लगते हैं। साथ ही साथ बाहर इन्हें देखने के बाद आपके पुराने स्मार्टफोन की कम कीमत ऑफर करेगा, सबके साथ ना हो और आपका पुराना स्मार्टफोन देखने में भी स्टाइलिश और नए जैसा लगे। इसके लिए आपको इसका कैबिनेट चेंज करवाना होता है और जिन स्मार्टफोन्स में कैबिनेट नहीं होता है उनके बैक पैनल को आप बदलवा कर इसे नया जैसा लुक दे सकते हैं। डिस्प्ले रिपेयर। अगर आपके स्मार्टफोन डिस्प्ले पर छोटे मोटे क्रैक आ गए हैं तो आपको इसे तुरंत ही बदलवा लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसे ही अपने पुराने स्मार्टफोन को किसी ग्राहक को देंगे तो वह इसके लिए अच्छी कीमत अदा नहीं करेगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव जानकारी के लिए हमारे चैनल ImTech Technical को सब्सक्राइब करना ना भूलें।